कोरोना संक्रमण को लेकर जहां हर कोई चिंतित है, वहीं स्कूल शिक्षा बोर्ड भी इस दिशा में सावधानियां बरत रहा है। इसी कड़ी में बोर्ड प्रशासन ने मार्च में संपन्न हो चुकी और संचालित की जा रही वार्षिक परीक्षाओं के विभिन्न विषयों की उत्तर पुस्तिकाओं के स्थल मूल्यांकन का कार्य स्थगित कर दिया है। हालांकि स्थल मूल्यांकन 23 मार्च से शुरू होना था, लेकिन कोरोना के संक्रमण को देखते हुए बोर्ड ने इसे स्थगित कर दिया है। आगामी निर्णय बोर्ड द्वारा आगामी स्थितियों को देखते हुए लिया जाएगा।
शिक्षा बोर्ड जो परीक्षाएं अभी ले रहा है तो अधिकतर शिक्षाएं हमारी, परीक्षाएं हमारी समाप्त हो गई है, मैट्रिक की सारी समाप्त हो गई है और एक दो पेपर अभी प्लस टू के बचते हैं। मूल्यांकन कार्य जो है बड़ा लंबा चलना था, पंद्रह बीस दिन चलना था, तेईस तारीख से ये प्रारंभ होना था, लेकिन ये कोरोना के संक्रमण को देखते हुए सावधानी बरतते हुए ये फैसला लिया है कि ये अब कार्य पोस्टपोन होगा टिल फर्दर ऑर्डर। और एक पोस्टर है जो हमने ये बताया है, बनाया है कि ये नमस्ते भारत अभियान, तो इसको बोर्ड चला रहा है और नमस्ते भारत अभियान के तहत सभी नमस्ते से एक दूसरे का अभिवादन करेंगे और कोरोना के संबंध में क्या सावधानियां बरतनी है ये सारे ऑफिस में लगा लिया है।
Himachal Dastak web TV के लिए धर्मशाला से Rajesh Kumar. Cambridge International School Mahal Kullu, जहां आपके बच्चों को मिलेगा सुनहरा भविष्य। तो देर किस बात की, आज ही अपने बच्चों की सीट बुक करवाएं। अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें Cambridge International School Mahal Kullu.